Hey the lovies, how are you all? कैसी है मेरी लवीज आर्मी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलिए गाइस देखते हैं आज की करंट Energies क्या है, यूनिवर्स का, डिवाइन का आप लोगों के लिए क्या मैसेज है, क्या संकेत है, क्या बताना चाहते हैं यूनिवर्स आपको। आज की रीडिंग्स पर ध्यान देंगे और देखते हैं कि यूनिवर्स आपको इस जोन में, इस लाइफ में अभी क्या एक मैसेज देना चाहते हैं। ध्यान रखें रीडिंग्स जनरल है, हो सकता है आपको रेजोनेट करे, हो सकता है आपको रेजोनेट ना करे। Energies पर फोकस करें और देखते हैं यूनिवर्स का आप सब लोगों के लिए क्या इंडिकेशन है। अगर आपको मेरी रीडिंग्स पसंद आती हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें, मुझे प्यार दें। और अगर वीडियोस, मेरी रेमेडीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर लाइक करें, वीडियोस को ज़रूर you know videos पर कमेंट करें और मुझे प्यार दें। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि यूनिवर्स का आप लोगों के लिए क्या इंडिकेशन है। फाइव कार्ड्स मैं ओपन करूंगी और चेक करेंगे कि आज की Energies आप लोगों के लिए डिवाइन का क्या एक संदेश, क्या एक मैसेज आया है। पहला कार्ड आया है that is friendliness, that is a very positive indication. एक कार्ड आ गया है मेरे पास that is friendliness. और कार्ड्स देखते हैं कि डिवाइन का आपके लिए क्या मैसेज है। दूसरा कार्ड जो मेरे पास आया है that is isolation, ठीक है। थर्ड कार्ड जो मेरे पास है that is guidance, that's great. Fourth card जो मेरे पास आया है, चलो दो कार्ड आ गए हैं, we have success and we have suppression, ठीक है। बॉटम डेक देख लेते हैं क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, उसका मैसेज जानना, that is condition, conditioning. I guess कल भी मैंने एक रीडिंग करी थी क्योंकि कल मेरे पास इसकी एक सक्सेस स्टोरी आई है, I will share this thing with you. कल भी मैंने रीडिंग्स करी थी, वहाँ पर ये मैसेज आया था अबाउट कंडीशंस, जिसमें से, I do not know, एक क्लाइंट की सक्सेस स्टोरी आई है मेरे पास जो मैंने इंस्टाग्राम पर डाली, अगर आपने नहीं देखी तो ज़रूर चेक करें। इंस्टाग्राम पर मैंने वो सक्सेस स्टोरी डाली है। I am so sorry for the voice जो पीछे आ रही है, प्लीज़ थोड़ा इग्नोर करना। किसी एक के यहाँ पर रेनोवेशन का वर्क चल रहा है तो वॉइस आ रही है, लेकिन अब मैं कोशिश करूँगी कि वॉइस ना आए, अपनी तरफ से ट्राई करूँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो मुझे यहाँ पर दिख रहा है, हाँ मैं आपको एक सक्सेस स्टोरी बता रही थी। सो, कल भी एक रीडिंग हुई थी जहाँ पर ये सेम कार्ड आया था और ये सेम कार्ड ने कुछ ना कुछ एक, अ, मैसेज दिया था, जिसके थ्रू एक क्लाइंट का मैसेज आया कि मैम सेम थिंग हैपेंड, आज मैं एक सो एंड सो जगह पर गई थी और वहाँ पर सेम ये सिचुएशन हुई जो आपने रीडिंग्स में बताया था। I felt so happy कि ये रीडिंग्स आप लोग को हेल्प करती हैं, कहीं ना कहीं आपको बहुत गाइडेंस दे रही हैं। चलिए आज की रीडिंग्स की बात करते हैं। आप में से ऐसे बहुत सारे लोग की Energies को देखकर समझ में आ रहा है कि बहुत ज़्यादा परेशानी चल रही है, किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा ऐसा महसूस कर रहे हो कि फंस चुके हो, किसी चीज़ को लेकर ऐसा महसूस कर रहे हो कि मैं बहुत थक चुका हूँ और मैं फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ, या तो मैं इस जगह इस चीज़ का कोई आंसर चाह रहा हूँ, या तो मैं इस चीज़ से बाहर निकलना चाह रहा हूँ।
आप अपने आप को बहुत ज़्यादा स्टक महसूस कर रहे हो। आपको एक जो कंक्लूजन मिलना चाहिए वो चीज़ों का यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं मिल पा रहा है, जिस वजह से I feel like कि आप बहुत ही ज़्यादा चीज़ों के अंदर बंद चुके हो, चीज़ों के अंदर ट्रैप्ड फील कर रहे हो, चीज़ों को लेकर परेशान फील कर रहे हो। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अभी राइट now बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा आइसोलेशन की सिचुएशन आ गई है, अंदर ही अंदर रो रहे हैं, अंदर ही अंदर परेशान हो रहे हैं, अंदर ही अंदर you know घुटते जा रहे हैं, किसी से कुछ बोल नहीं पा रहे हैं। लेकिन ये चीज़, ये सिचुएशन इसलिए हो रही है क्योंकि अभी आपकी लाइफ में आपका किसी प्रकार का टेस्ट चल रहा है, किसी प्रकार से यूनिवर्स आपको टेस्ट कर रहे हैं, किसी प्रकार से यूनिवर्स आपकी सिचुएशन को बेटर करने की कोशिश तो कर रहे हैं, गाइडेंस आपको मिल रहा है, अनएक्सपेक्टेड वे में गाइडेंस भी यूनिवर्स आपको दे रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ कंडीशंस ऐसी हो रही हैं जिस वजह से आप थोड़ा निगलेक्ट, आप थोड़ा नेगेटिव फील कर रहे हो। इसी वजह से कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी आ रही है जिससे आपको डर लग रहा है, जिससे थोड़ी घबराहट हो रही है और ऐसा फील हो रहा है कि क्या चीज़ें मेरे फेवर में, क्या चीज़ें मेरे अंडर में वर्क करने वाली हैं। लेकिन सबसे अच्छी चीज़ जो कार्ड नंबर वन आया था that is friendliness, जिसका मैसेज आया है, भली सिचुएशन अभी कैसी भी क्यों ना हो, किसी ना किसी वे में someone और the other one is going to help you out और वो आपकी सिचुएशन में हेल्प करने वाले हैं, आपको इस ड्रास्टिक सिचुएशन से बाहर निकालने वाले हैं और किसी ना किसी फॉर्म में आपको एक अच्छे गाइडेंस की तरफ लेकर जा रहे हैं। तो ये जो अकेलापन, ये जो आइसोलेशन आप अंदर ही अंदर महसूस कर रहे हो, अंदर ही अंदर फील कर रहे हो ना, थोड़ा इससे बाहर निकलने की कोशिश करो, क्योंकि ऐसा लग, ऐसा क्यों लग रहा है कि किसी लाइफ के नए जोन पे, नए फेस पर पहुंचने वाले हो जो आपको अल्टीमेटली एक सक्सेस की तरफ लेकर जा रहा है, जो आपको अल्टीमेटली उस चीज़ पर लेकर जा रहा है जिसको आपने बहुत समय से डिज़ायर किया है, जिसको आप बहुत समय से चाह रहे हो, ये उस जोन पर आपको लेकर जा रहा है। कार्ड्स are very positive, लेकिन थोड़ा अपने आप को हैप्पी रखने की कोशिश करो, अपने आप को सेल्फ लव देने की कोशिश करो। हर तरफ से डिवाइन का गाइडेंस आप तक पहुंच तो रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर थोड़ा आइसोलेशन, थोड़ा नेगेटिव, थोड़ा अनहैप्पीनेस फील हो रही है, जिसकी वजह से थोड़ा अंदर ही अंदर नाखुश हो रहे हो। चलिए अब एक मैसेज आप लोग के लिए निकालूंगी। Pile number A B C में से आप लोग चूज करेंगे और देखते हैं कि डिवाइन का टैरो के थ्रू आप लोगों के लिए क्या मैसेज है। पाइल नंबर ए, बी और सी में से आप लोग चूज कर लीजिए। पाइल नंबर ए, बी और सी में से आप लोग चूज कर लीजिए। एंड हाँ, एक और चीज़ के लिए thank you so much, मैं भूल गई। uh, मैंने I guess new moon day वाले दिन, if I remember, new moon day वाले दिन मैंने एक बहुत डिटेल्ड रीडिंग्स निकाली थी जो आप लोगों को बहुत पसंद आई है। मैंने व्हाट्सएप पे इतने सारे मैसेजेस रीड करे हैं, सक्सेस स्टोरी भी इंस्टाग्राम पे डाली है। तो अगर आपको किसी भी टॉपिक पे डिटेल रीडिंग्स चाहिए तो मुझे ज़रूर बताना। कोशिश करूँगी कि अब आप लोग के लिए डिटेल रीडिंग्स, लंबी लंबी रीडिंग्स भी लाना शुरू करूँ। पूरे दिन में एटलीस्ट एक बार तो कर सकती हूँ मैं मेरी लवीज आर्मी के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ए, बी या सी में से चूज़ कर लीजिए।
पाइल ए, पाइल बी या पाइल सी में से चूज़ कर लीजिए। पाइल ए, पाइल बी या पाइल सी में से चूज़ कर लीजिए। ओके, जिन्होंने भी पाइल नंबर ए लिया है उनका मैसेज है that is four of swords. जिन लोगों ने पाइल नंबर बी लिया है उनके लिए है सेवन ऑफ सोर्ड्स। और जिन्होंने पाइल नंबर सी लिया है उनके लिए है पेज ऑफ सोर्ड्स। सारे कार्ड्स हमारे पास सोर्ड्स में आए हैं। और बॉटम डेक एक मैसेज आप लोग के लिए that is the tower का। ये चीज़ देखो शुरुआत में ही पता चली थी, अगर आपने ध्यान से सुना होगा, मैंने आपको रीडिंग्स के स्टार्ट करने के समय ही पहली चीज़ जो आप लोग सबको बोली थी, आप बहुत ज़्यादा अकेला महसूस कर रहे हो, आप चीज़ों में बहुत ज़्यादा बंधा हुआ महसूस कर रहे हो। और देखो वही सेम इंडिकेशन कार्ड्स का भी हमारे पास साफ-साफ वापस से आ गया। कितना इम्पोर्टेंट डिसीजन है ये कि कैसे हर कार्ड अपने आप रेजोनेट हो जाता है, कैसे हर कार्ड आपको एक you know positive outcome की तरफ लेकर जाने की कोशिश करता है। मतलब रेजोनेट करने का बता रही हूँ कि कितनी जल्दी चीज़ों, चीज़ें आप लोग के लिए you know एकदम रेजोनेट हो जाती है। सेम मैसेज देखो इन्हीं कार्ड्स का आया है और I guess सब लोग इसी सेम सिचुएशन पे हैं। जिन्होंने भी पाइल नंबर ए ऑप्ट करा है, आप लोग अभी बहुत ज़्यादा बर्डन में हो, बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हो, थोड़ा डर लग रहा है चीज़ों का, थोड़ा एनजाइटी, थोड़ा एंग्शियस हो रहे हो। समझ ये ऐसा मेंटालिटी जा रही है कि वेदर चीज़ें मेरे फेवर में होंगी, वेदर चीज़ें मुझे एक अच्छे आउटपुट पर ले जाएगी। आप लोग काफ़ी ज़्यादा चीज़ों के लिए डर रहे हो, उस आउटकम के लिए, उस रिजल्ट के लिए थोड़ा डर ज़्यादा चल रहा है। चीज़ों को प्लान करो, चीज़ों को अच्छी तरीके से प्लान आउट करो, एक बार बैठकर शांत दिमाग से थोड़ा यूनिवर्स पर अपना भरोसा बढ़ाओ, क्योंकि आपका ट्रस्ट ही आपको एक अच्छे मुकाम पर ले जाएगा। अभी का समय आप चीज़ों के लिए काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हो, आपको एक डर बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा है, तो थोड़ा शांतिपूर्वक चीज़ों को पॉजिटिव मैनर में डील करो। ऐसा क्यों दिखता है कि धीरे-धीरे आप एक अच्छे जोन पर पहुंचोगे, लेकिन उसके लिए थोड़ा अपना बिलीफ सिस्टम, थोड़ा अपने ट्रस्ट को इंक्रीज़ करो, जिससे कि यूनिवर्स आपके साथ हेल्दी कम्युनिकेट कर पाए और आपको अच्छा गाइडेंस दे पाए। जिन्होंने पाइल नंबर बी ऑप्ट लिया है, जिन्होंने भी जिन्होंने पाइल नंबर ए ऑप्ट करा था, तो आप लोग ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना I release all the fear and anxiety, क्योंकि आपका कार्ड ये इंडिकेशन दे रहा है। आप लोग ये लिखेंगे I release all the fear and anxiety, मैं अपने अंदर के सारे डर को रिलीज करता या करती हूँ। अगर आपने लिया है पाइल नंबर बी तो आपके लिए इंडिकेशन आया है सेवन ऑफ सोर्ड्स।
आप लोग का सिनेरियो थोड़ा डिफरेंट दिख रहा है। आप लोग को अंदर ही अंदर एक चीटेड वाला महसूस होता है। आपको ऐसा फील होता है कि मेरे साथ गलत हुआ है या लोगों ने मेरे साथ गलत करने की कोशिश करी है। लोगों ने आपका फ़ायदा भी उठाया है, लोगों ने आपके साथ बहुत नेगेटिव वे में डील करने की भी कोशिश करी है। आपने लोगों के लिए बहुत अच्छा करा है, आपने एक माइंडसेट लोगों के लिए काफ़ी पॉजिटिव बना के रखा है, बट लोगों ने आपके साथ बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव करने की कोशिश करी है। तो जिन भी लोगों के साथ फ्रेंडशिप करते हो, जिन भी लोगों के साथ रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करते हो, थोड़ा अपने आसपास के एनवायरनमेंट से अवेयर रहा करो, क्योंकि आपका उदास रहने का रीज़न ही ये है कि आप चीज़ों से बहुत ज़्यादा घबराते हो, चीज़ों से बहुत ज़्यादा डरते हो। अगला कार्ड आया है that is page of swords. जिन्होंने पाइल नंबर सी ऑप्ट करा है, आपके लिए मैसेज आया है पेज ऑफ सोर्ड्स का। किसी प्रकार का फाइट या तो किसी प्रकार का कोई आर्ग्यूमेंट किसी के साथ हुआ है, ऐसा दिखता है, जिस वजह से आप ज़्यादा परेशान हो रहे हो, या तो किसी के साथ किसी प्रकार की मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है जिसने आपको दिन पर दिन और ज़्यादा अनहैप्पी बना दिया है। लेकिन ऐसा फील होता है कि आप इस सिचुएशन से बहुत ईजीली बाहर निकलोगे। जो भी चल रहा है, जैसा भी चल रहा है, just go with the flow. ज़्यादा गॉसिपिंग में मत जाओ, ज़्यादा लोगों के बारे में तह तक जानने की कोशिश मत करो, अपने ऊपर फोकस करो। ये मत सोचो कि हर चीज़ मैं बहुत अच्छे तरीके से कर सकता हूँ या मैं चीज़ों को बहुत बड़ा चढ़ा के कर सकता हूँ। नो, ऐसा कुछ भी नहीं है। I feel like थोड़ा आपको प्लानिंग की ज़रूरत है, आपका प्लानिंग आपको हेल्प करेगा। और कार्ड्स को देखकर मैं ये भी समझ पा रही हूँ that is somewhere आपकी Energies बहुत स्ट्रॉन्ग है। आप एक ऐसे पर्सन हो जो बहुत बातूनी हो, बहुत बातचीत करना पसंद करते हो, जो टॉकिंग टर्म्स वाला पर्सन मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहा है। तो थोड़ा अपनी चीज़ों को रिलीज़ करो। थोड़ा मुझे आप लोग की Energies को देखकर समझ में तो आ रहा है कि आप चीज़ों को सोच बहुत रहे हो, लेकिन जो आउटपुट मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है। और सोच समझ कर डिसीजंस बनाएं, किसी भी चीज़ को लेकर नेगेटिव फील ना करें, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हो और आपकी ओवर थिंकिंग आपको चीज़ों के ऊपर बहुत एक नेगेटिव जोन पर लेकर जा रही है। सो, आज की रीडिंग्स के लिए इतना ही। आज मैंने आप लोग के लिए बताया है। अगर आपने पाइल नंबर बी ऑप्ट करा है तो आप कमेंट करेंगे I attract healthy relationships in my life. I repeat, मैं अच्छे खूबसूरत रिश्तों को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करता हूँ या करती हूँ। अगर आपने पाइल नंबर सी ऑप्ट करा है तो आप ये कमेंट करेंगे I love myself, I love myself. अब ये अपने लिए करोगे, आपको सेल्फ लव की अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप ये कमेंट करेंगे that I love myself. समझ जाना कि ये मैसेज आपके लिए है। थोड़ा अपने आप पर फोकस करिए। पाइल नंबर सी वाले, बाहर क्या हो रहा है, कौन क्या कर रहा है, उस पर हमें ध्यान नहीं देना है। अब जो टाइम आने वाला है हमें उसको बेहतर बनाने की कोशिश करनी है।
आज की रीडिंग्स के लिए इतना ही। I hope आप लोग रेजोनेट कर पाए होंगे, आप लोगों ने कुछ पॉजिटिविटी ली होगी कार्ड्स के थ्रू। स्टिल अगर किसी भी चीज़ को लेकर डाउट क्वेरी है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं फॉर पर्सनल रीडिंग्स। सारी फ्री सर्विसेज आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे, आपको मेरे इंस्टाग्राम पे सारे वीडियोज़ रीडिंग्स मिल जाएगी। अगर आप पेड रीडिंग सेशंस में इंटरेस्टेड हैं, कंसल्टेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं, तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much.